सर्दियों का सीज़न और उसके साथ साथ शादियों का सीज़न, और शादियों में एक चीज़ ज़रूर बनती है, वो है मटर पनीर। वैसे तो मटर पनीर घर पर भी बनाते ही रहते हैं, लेकिन शादी में जो मटर पनीर बनता है वो हमें कुछ स्पेशल लगता है। तो आज वैसा ही मटर पनीर हम घर पर बनाएँगे जो सिर्फ और सिर्फ चार मसालों से बनकर तैयार होगा। बहुत ही कम मसालों में ज़बरदस्त टेस्टी मटर पनीर बनाने के लिए उसका एक ख़ास तरीका है जो आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी। तो चलिए दोस्तों, ये शादियों वाला मटर पनीर बनाना शुरू करते हैं।
नमस्ते दोस्तों, मैं हूं निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरी ऐसी और भी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरे नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे एक कढ़ाई और इसके अंदर डालेंगे एक चौथाई कप तेल। वैसे तो तेल बहुत ज़्यादा जाता है इस सब्ज़ी में, लेकिन हम घर पर ही बना रहे हैं तो तेल कम ही इस्तेमाल करेंगे और कम तेल का इस्तेमाल करके भी ये सब्ज़ी आगे बहुत ही तरीदार बनने वाली है, तो वो आप आगे देखिएगा। अब यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिन्हें मैंने चॉपर में एकदम फाइन काट कर लिया है। पेस्ट नहीं लेना है प्याज का, प्याज को एकदम बारीक काट लें और इससे जो ग्रेवी का टेक्सचर होगा वो दानेदार होगा, जो देखने में खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब इन प्याज को हमें बहुत ही अच्छा कैरेमलाइज़ करना है। तो सबसे पहली टिप तो यही है मटर पनीर बनाने की कि जो प्याज हम लेंगे उसे अच्छे से भूनना है। तो इसमें जितने भी हम मसाले लेंगे, चीज़ें लेंगे, उसकी भुनाई बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर प्याज में मैंने नमक डाल दिया है, तो इससे प्याज जल्दी जल्दी से पकने लगेगा। तो बस अब प्याज को लगातार चलाते हुए हम पकाते रहेंगे। अब प्याज ऑलमोस्ट आधा पक चुका है, तो देखिए ये लाइट रेड कलर का होने लगा है। तो इसी स्टेज पर हम दो से तीन बड़ी चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो ताज़ा अदरक और लहसुन का पेस्ट इस्तेमाल करें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा मटर पनीर का। अब प्याज के साथ इस पेस्ट को भी हम पका लेंगे। तो अब इस प्याज को हमें अच्छा सा ब्राउन करना है। जब ये अच्छा ब्राउन हो जाएगा तो प्याज कैरेमलाइज हो जाएगा और उसका मिठास इस ग्रेवी को बहुत अच्छा टेस्ट देगा। अब क्योंकि इसमें हमने लहसुन डाल दिया है तो ये पैन में काफ़ी चिपकेगा, तो हम क्या करेंगे, बीच में थोड़ा सा पानी डाल देंगे, एक बार फिर से इसे पकाएंगे। तो ऐसा करने से जितना भी पेस्ट पैन में चिपका है वो भी उतर जाएगा। साथ ही प्याज को हम धीरे-धीरे और पकाएंगे तो उसका टेस्ट भी इन्हेंस होगा। तो अब आप देख सकते हैं कि पेस्ट में से सारा ऑयल है वो रिलीज़ होने लगा है, प्याज अच्छा ब्राउन हो चुका है, सारी चीज़ें बढ़िया से पक चुकी है। तो इतना इसे ज़रूर पकाएं। और अब इतना पकने के बाद इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को इस तरह प्यूरी बना के डाल देंगे। तो बस सिंपल टमाटर को लेकर ग्राइंडर में पीस कर डाल दें। तो आप चाहें तो एकदम बारीक काट कर टमाटर को भी ले सकते हैं, लेकिन क्या होगा कि टमाटर के चंक्स हैं वो हर किसी को फिर पसंद नहीं आते हैं जब मुंह में आते हैं। तो मैंने टमाटर का पेस्ट बना लिया है।
अब टमाटर के पेस्ट को भी अब अच्छे से हमें भूनना है तो बीच बीच में लीड लगाते हुए और इस तरह से हम कवर करते जाएँगे और इसे चलाते जाएँगे। तो ये जो टमाटर का पेस्ट है वो भी और अच्छे से पक जाएगा। अब देखिए धीरे धीरे पकते पकते इसमें से ऑयल रिलीज़ होने लगा है, बहुत ही अच्छे से ये पक चुका है और इसकी जो मात्रा है वो भी काफ़ी कम हो गई है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें मिलाने हैं पाउडर मसाले। जब ये अच्छे से पक जाए तो मसालों में हम लेंगे दो चम्मच धनिया का पाउडर। धनिया पाउडर के साथ साथ हमें लेना है हल्दी पाउडर, तो आधा चम्मच लेंगे हल्दी पाउडर, दो चम्मच लेंगे हम लाल मिर्च का पाउडर और यदि लाल मिर्च पाउडर आपका ज़्यादा तीखा है तो आप कम भी ले सकते हैं। और साथ ही लेंगे एक चम्मच गरम मसाला। तो गरम मसाला हम नॉर्मली लास्ट में डालते हैं, लेकिन इस सब्जी में हम अभी डाल देंगे क्योंकि गरम मसाले में काफ़ी सारे खड़े मसालों का फ्लेवर होता है, तो हमें अलग से इसमें कोई खड़ा मसाला नहीं डालना पड़ेगा और बहुत ही अच्छा बैलेंस फ्लेवर आएगा। अब हमें मसालों को भी अच्छे से रोस्ट करना है इस पेस्ट के साथ। तो देखिए मसाले काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं और मसाले जब अच्छे से पक जाएँगे तो ग्रेवी का कलर भी बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए जो पेस्ट है वो एकदम ड्राई सा हो गया है और इस पेस्ट को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब चाहें किसी भी तरह की ग्रेवी में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और इस पेस्ट को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और जब ये हल्का सा रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा तब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही, जिसे मैंने फेंट कर लिया है। दही को पहले इस पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम अभी ऑफ ही है। जब दही अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इस दही को भी इस पेस्ट के साथ काफ़ी अच्छे से भूनेंगे। अब दो मिनट इसे भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप दूध की मलाई और आप चाहें तो क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जो रेडीमेड क्रीम आती है मार्केट में वो ले सकते हैं या दूध की मलाई ले सकते हैं। और यदि मलाई नहीं है तो आप दूध ले सकते हैं। तो दूध की मात्रा आप थोड़ी ज़्यादा ले लें, मैं मलाई ले रही हूँ इसलिए मैंने मात्रा कम रखी है। अब मलाई डालकर दोबारा हमने सारे मसालों को अच्छे से पका लिया है। तो देखिए इसमें से सारा जो ऑयल और जो मलाई में फ़ैट होती है वो रिलीज़ होने लगी है। तो इस स्टेज पर हम डाल देंगे इसमें गर्म पानी ताकि हमारी जो टेम्परेचर है ग्रेवी का वो जल्दी से ठंडा ना हो, फटाफट ही इसमें एक उबाल आ जाए। तो कवर करके इसमें एक उबाल आने देते हैं और ये देखिए कितनी तरीदार ग्रेवी बनी है। तो ये जो हमने दही और मलाई डाली थी उस वजह से वह तेल हमने ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया है सब्जी के हिसाब से, लेकिन जो हम इसमें दही और मलाई डालते हैं उसमें से जो घी होता है वो सेपरेट होने लगता है, इसलिए जो सब्जी होती है वो काफ़ी तरीदार दिखाई देती है। तो चलिए अब इसमें पनीर डाल लेते हैं। 200 ग्राम मैंने पनीर लिया है और 200 ग्राम ही उबले हुए हरे मटर लिए हैं। तो मटर को मैंने अलग से उबाल कर ले लिया है, तो फटाफट से ही ये ग्रेवी में पक जाएँगे।
अब मटर और पनीर डालने के बाद, क्योंकि मटर तो ऑलरेडी उबले हुए हैं तो ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, और पनीर डालने के बाद ग्रेवी को दो से तीन मिनट ही पकाएँ, क्योंकि यदि आप पनीर को ज़्यादा पका लेंगे तो पनीर हार्ड हो जाएगा, जो खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। अब बीच में मैंने एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी भी ली है, इसे रोस्ट करके लिया है। इससे भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं वरना स्किप कर सकते हैं। तो कसूरी मेथी को रोस्ट करके इसे इस तरह क्रश करके डाल देंगे तो बहुत ही ईजिली पाउडर बन जाएगा, टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अब एक मिनट के लिए हमने इसे और पका लिया है। तो देखिए हमारी बढ़िया सी मटर पनीर बनकर है तैयार। तो लास्ट में इसमें डाल देते हैं खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारी बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी मटर पनीर बनकर तैयार है। और आप ग्रेवी का टेक्सचर देखिए कितना ज़्यादा बढ़िया है, बहुत ही दानेदार है, एकदम क्रीमी है, बहुत ही अच्छी तरीदार सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो इसे सर्व कर लेते हैं गर्मा गर्म और सर्दियों में ऐसी गर्मा गर्म मटर पनीर के साथ पूड़ी पराठे मिल जाएं तो वाह क्या कहने। तो आप भी ये सिंपल लेकिन टेस्टी मटर पनीर ज़रूर बनाएं। और यदि आज का ये वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ एक स्माइल के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं।
फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करना, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।